Prithvilok में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं उपवास के महत्व को जानेंगे कि किस प्रकार से उपवास करने से आदमी के जीवन में हर्षोल्लास की उत्पत्ति होती है। यदि आप अपने शरीर और मन को तैयार किए बिना ज़बरदस्ती उपवास करते हैं तो इससे आपका स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। मगर यदि आपका शरीर पूरी तरह तैयार है और आपकी मनोस्थिति बन चुकी है तो उपवास के कई लाभ हो सकते हैं। अक्सर ऐसा किया करती थी, हर दिन नाश्ता करने से पहले वह उसका एक मुट्ठी हिस्सा चींटियों के आगे छींट दिया करती थी। यह एक कहानी पर आधारित है, कहानी आपको सुना रहे हैं। उसके बाद ही अपना नाश्ता करती थी। कई परिवारों में ऐसी परंपरा काफ़ी पहले से चली आ रही है। चींटी हमारे आसपास की सबसे छोटी जीव है। लोग उसे महत्वहीन समझते हैं, इसलिए किसी हाथी या देवता या दूसरे ब्रह्मांडीय जीवों से पहले आप चींटियों को खिलाएँ। आप सबसे छोटे जीव को भोजन कराएँ, उसे भी भोजन का उतना ही अधिकार है जितना कि आपका। आप भी यह समझते हैं कि इस धरती पर रहने का जितना अधिकार आपका है, उतना ही किसी दूसरे जीव का है। इस प्रकार की सोच से मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने तथा चेतना के विकास के लिए एक सकारात्मक माहौल बनता है। एक छोटा सा कार्य भी आपको कार्य भी आपको आपके शरीर से थोड़ा मुक्त करता है। यह बताता है कि आप सिर्फ एक शरीर नहीं हैं। आप जैसे जैसे अपने शरीर से खुद को अलग करते जाते हैं, वैसे वैसे अपने अंदर के अन्य पहलुओं को लेकर आपकी जागरूकता बढ़ने लगती है। गौर कीजिए, आप जब बहुत भूखे होते हैं तब आपके शरीर को बस भोजन सूझता है। उस समय बस दो मिनट तक रुकिए। ऐसा करने से आपको एक बड़ा फर्क महसूस होगा। आपको जब बहुत तेज भूख लगती होती है तब आप केवल शरीर होते हैं, लेकिन उसे थोड़ा विराम दीजिए तो आप अचानक महसूस करेंगे कि आप सिर्फ एक शरीर नहीं हैं।
गौतम बुद्ध ने तो यहाँ तक कह दिया था कि आपको जब भोजन की सबसे अधिक ज़रूरत हो, तब अपना भोजन किसी और को दे दें, आप और ताकतवर हो जाएँगे। मैं उतनी दूर नहीं जाऊँगा। मैं तो बस इतना कहता हूँ कि केवल दो मिनट रुकिए, निश्चित रूप से आप अधिक ताकतवर हो जाएँगे। अगर भोजन के आगे कुछ अधिक ही लाचार हो जाते हैं तो सोच समझकर एक समय का भोजन छोड़ दीजिए। अपने आप से कुछ ऐसा कहिए, आज मैं बहुत भूखा हूँ और मेरे सारे पसंदीदा पकवान बन रहे हैं। आज का ही दिन है जब मैंने अपना भोजन छोड़ने का निश्चय किया है। यह आपको यातना देने के लिए नहीं है, बल्कि आपको उस यातना कक्ष से मुक्त करने के लिए है जो आपका शरीर बड़ी आसानी से बन सकता है। समाप्त।